हेलो एवरिवन, वेलकाम डो पार्मरोक्स यूट्यूब चैनल, फार्मरोक्स की यूट्यूब इच्चिनल में आपका स्वागत है आज के उडियो लेक्चर में हम डेटिल में स्टेडि करेंगे पांच सबसे अच्छी हाई ब्लड प्रेसर की दवायों के बरे में हाई बीपी, मतलब कि इसमें ऐसे कॉम्प्लिकेशन्स होते कि आपका ब्लड प्रेसर जो है वो नॉर्मल से काफी ज़्यादा इंक्रीज होता है जिसके करन कई बार आपको सास लेने में तकलिफ होती है, दुंदला दीखने लगता है और कुछ पेशन्स को जो हो छाती में दर्द होता है तो ये condition को treat करने के लिए उसको control करने के लिए जो medications use की जाती है उसकी study करेंगे और उसमें 5 सबसे अच्छी कौन सी है वो जानेंगे तेक्सपेट लेक्चर बाया मरसर असिस्टम प्रफेशर एंड फाउंडर ओफार्मा रोक्स तेंक्यू परबीन फार्मा रोक्स फेमिली अपडेट रही है फार्मा लेली के साथ सीखे विमारियों के बारे में उनकी उपचर के बारे में कौन सी दवा या या यूज होती है उनके डोज, साइड इफेक्ट, वर्निंग कॉन्टर इंडिकेशन एक साल तक अफ़ाडिबल प्राइज में फार्मा रोक्स के अब उपर तो एंडरोड यूजर एंडरोड आप डाउनलोड करें आइफोन यूजर एप स्टोर से या फिर 9016312020 नमबर पर आप हमें कॉन्टेक करेंगर आपको मेडिसिन कूर्स को जोईन करना है साथ या हमारे सेकंड चनल को भी सब्सक्राइब करके हमें सब्पोर्ट करें जिसका नाम है हॉलिवूड टुइन दी एक्स्प्लैन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी तो आप समझते हैं हाइपर टेंसन या फिर हाई ब्लड प्रिसर के बारे में देख ऐसे बीमारी के जिसके अंदर आपका ब्लड प्रिसर जो है वो नॉर्मल से जो है इंक्रीज होता है कि जो normal systolic blood pressure होता है 120 जितना होता है और diastolic जो है वो 80 होता है और उसका unit होता है mm mercury unit में वो measure होता है तो अगर इससे blood pressure आपका काफी ज्यादा बढ़ जाता है जैसे कि for example किसी patient का blood pressure आ रहा है 180 110 तो systolic है 180 और diastolic है 110 तो यह condition हम ऐसे कहेंगे कि उसको high blood pressure का problem और वो condition को treat करना उसको control करना बहुत ही ज़रूरी होता है because जब blood pressure बढ़ जाते है तो सास रने में दिक्काद आती है चाती में दर्द होता है और बहुत सारे दूसरे complications जो हो देखने को मिलते हैं तो इसको hypertension या फिर हम high blood pressure की condition पर कहते है तो specially जो आपका blood pressure जो है वो increase होता है यहाँ पे जो आप चार्ट देखो तो normal के range में इस तरह से अलग-अलग stage में person का blood pressure जो है वो increase होता है कि यह elevated का हो जब 120, 129 और 80 के आसपास हो बट यहाँ पे देखो stage 1 में 130 से 139 तक जा रहा है systolic pressure diastolic 80 से 89 तक के बीच में आता है फिर stage 2 hypertension में आप देखो 140 के उपर जा रहा है blood pressure जो systolic है और जो severe condition कही जाते है उसमें 180 से भी उपर आपका blood pressure पहुचता है तो यह condition को ठीक करने के लिए 5 best medication जानते हैं तो सबसे top पे है वो है amlodipine है second अटेनोल, third lysinopril, fourth है valsartan और पांच भी प्राजोसिन तो यह पांचों के बारे में detail में जानते हैं सरुआत करते है amlodipine से तो amlodipine जो है वो calcium channel blocker class के anti-hypertensive medication है कि जो सबसे ज्यादा prescribed होने वाली medication है blood pressure को control करने के लिए उसका जो dose होता है 2.5 mg lower dose में use होती है या फिर 5 mg के dose में once a day दिन में एक ही बार के कुछ लोग जो है वो 5 mg वाला use करते हैं कुछ लोग 2.5 mg के depend on उनकी condition किस तरह से है और ये medication जो है वो medical super reason में लिनी चाहिए कि जब भी आपका diagnosis होता है high blood pressure और उसके बाद proper medical super reason में ही आपको ये medication लिनी चाहिए हो सके तो हर वीक एक बार आपका जो है वो blood pressure के आपको जांच करानी चाहिए और ये medication हमेशा lower dose से में लग की ये 2.5 mg जो है वो once day के हिसाब से जो वो patient start करता है और अगर फिर भी blood pressure control ना आ रहे तो ही वो ये 5 mg वाली medication यूज करता है या फिर 2.5 mg के tablet दिन में दो बार खाते हैं तो इसका dose इस तरह से रहता है 2.5 से लेकर 5 mg once a day तो इसके को side effects भी होते हैं वो भी जान लो तो आपके heart beat जो है वो increase करवा सकता है तो ये एक warning रहती कि अगर आप heart के patient है साथ उसाथ तो amlodipine के medication use ना करें खास ज्यान रखे ये कि अगर किसी को heart का problem है अल्रेडी दिल कमजोर है उनका तो उनको amlodipine जो हुए नहीं दी जाते because उनके कारण के heart beat increase हो सकते है और heart related pro complications उनको हो सकते है second constipation करवा सकते हैं ये medication जिसको हम curves कहते हैं dizziness जैसा आप feel कर सकते हैं मनलब कि स्फूर्ती ना रहना नेंद जैसा आना जैसी condition fatigue मनलब कि कमजोरी या फिर थकान flushing जैसा आप feel करते हैं आपके body के उपर सिरदर्द कोई feel करता है nausea vomiting या फिर ऐसे rashes भी बन जाते हैं कई बार कुछ लोगों को ये medications के sad effect के दौर पे second जो है वो है ये बनाया था आपको बता हो तो antihypertensives पे बनाया था तो उसमें class अधा था बीटा ब्लोकर ड्रग even बीटा ब्लोकर पे हमारा individual lecture भी अवेलेबल है तो वो भी आप देख सकते हैं गर आपको और ज्यादा detail में study करते हैं बीटा ब्लोकर क्लास का जो एटेनोल है उसका dose रेता है 25 से लेकर 50 mg once a day तो minimum dose उसका रहेगा 25 mg आप दिन में एक बार लेते हैं या फिर 50 mg दिन में एक बार लेते हैं या फिर maximum dose के तोर पे 25 या फिर 50 mg दिन में दो बार तो समझ लो maximum dose patient के लिए ज्यादा से ज्यादा 100 mg जो होना चाहिए maximum 100 mg पर डेस से ज्यादा ये medication यूज ना करें अगर समझो ये 50 mg आप 101 के तोर पे लेते हैं तो उस से ज्यादा dose जो हो नहीं लेनी चाहिए और ये भी proper precautions के साथ ही ले जाती है और इसके लिए एक condition रहे थी कि अगर आप caffeine ले रहे हैं cup syrup ले रहे हैं या फिर apple juice या फिर orange juice ले रहे हैं तो उसके साथ जो है वो ethanol all जो है वो use ना करें because ये कहा करता है कि ethanol all का जो absorption होता है आपके body के अंदर उसको prevent करता है मिलने लें कि रोकता है तो caffeine के साथ कभी भी ethanol all ना ले किसी cup सिरत के साथ ethanol all को use ना करें अगर आप apple juice लेते हैं या फिर orange juice लेते तो भी ethanol all को उस समय साथ में use ना करें ethanol all के कुछ side effects देखें तो tiredness में लबकी इस तरह से आप ठकान कम जोरी जैसा feel करेंगे ये medication लेने के बाद किछ patients का blood pressure अचनक से down हो जाता है तो low BPP कर सकती है ये medication इसलिए जो हमने dose की बाद की तो हमेशा उसका जो minimum dose है कि जो हमने बाद के कि 25 से लेकर 50 mg once a day के हिसाब से उसका lower dose से treatment start की जाती है because मान लो अचनक से blood pressure down हो गया तो patient को काफी complications हो सकते है फिर ये medication क्या करेगी heart rate slow करवा सकती है जैसे amlodipine में हमने देखा कि heart rate increase करवाती थी ये medication heart rate जो हो reduce कराती है फिर cold extremities जैसा आपको problem हो सकती है dizziness जैसा feel हो सकता है depression में patient जा सकता है और nausea vomiting जैसे कुछ side effects develop होते है etanolol के कारण फिर dreaming dreaming बिल कुछ लोग मैसुस करती है अगर उसको काफी high dose में ले लेते है तो तो ये ख्यास दियान रखे कि etanolol हमेशा proper dose के हिसाब से ही लीजिए कभी भी उसको high dose में use ना करें तिसरी medication है वो है lysinopril तो lysinopril जो है वो AC inhibitor है कि जिसको हम angiotensin converting enzyme inhibitor कि जो ACE कहे जाते है तो lysinopril के जो dose की हम बात करें तो 5 से लेकर 40 mg तक ये medication जो ली जाती है तो minimum जो है वो उसका dose बनता है 5 mg जितना पर डे और जो maximum dose जो उसका बनता है वो है 40 mg पर तो ये खास देने के कि 40 mg से ज्यादा दिन में और कभी भी उसको जो है वो यूज़ ना करें कि maximum 40 mg से ज्यादा कभी भी आपको यूज़ नहीं करनी है और regular diagnosis फिर blood pressure monitoring के साथ ही उसका जो dose जो है वो fix किया जाता है और हमेशा जो treatment जब भी start की जाती तो ये 5 mg के जो tablet साथ है उसी से treatment जो start की जाती है कि ये 5 mg का tablet percent once a day के हिसाब से यूज़ करता है और अगर उसका blood pressure control नहीं रहता तो फिर once a day के बजाए वो दिन में दो बार यूज़ करता है और SMLF के फिर उसका dose जो एक final fix किया जाता है और कुछ लोगों का लिए ये 20 mg के tablets भी prefer किये जाते के अगर 5 mg से उनका blood pressure control नहीं आता है बट धियान ये रखना है कि हम में सा जब भी diagnosis हो आपका blood pressure high है तो lower dose से ही treatment start की जाती है लिसिन ओप्रेल के हम कुछ side effects देखे तो उसके कारण जो है वो dry cough के जो complications होते है कि coughing जैसा patient फिल करते है dry cough मतले कि जिसको हम सुखी खासी कहते है जिसमें कोई bulgum या फिर mucos नहीं आता फिर blood के अंदर potassium का level जो है वो increase करवा सकते जिसको hypercalemia हम कहते है इसके करण भी आपको fatigue मतले कि थकान कमजुरी जैसा आप फिल करते है angio edema जैसे या पर आप देखो कि lips के उपर सिजन है nose का जो बाग है आखों के उपर सुजन रहना चहरे पर सुजन या फिर आपके हाथ के उपर पैर में सुजन देखने को मिलना तो इसको angio edema कहते है तो ये कुछ लोगों को side effects develop होती है listenopril लेने के बाद कुछ लोग dizziness जैसा फिल करते हैं सिरदर्द जैसा होता है या फिर आपका taste जो है वो loss हो जाए ऐसे कुछ side effects develop होती है listenopril के कारण वीडियो के बीच हुए आपको बता दो कि जो हमारी second channel जो हमने start कि उसको subscribe करके जरूर से हमें support करें कि वहाँ पे आप अलग-अलग Hollywood की movies को Hindi में explain कोई story के साथ उनकी कहानी को अच्छी picture quality के साथ जो वह सुन भी पाएंगे और देख भी पाएंगे तो अभी subscribe करें हमारा second channel link description box में मिल जाएगी चोथे medication जो है वह एंटी-hypertensive में वह है वालसार्टन तो वालसार्टन जो है वह एंजियोटेंसिन receptor blocker क्लास का medication है कि जिसको और AR-20 भी कहा ज़ता है कि एंजियोटेंसिन receptor blocker medication या फिर एंजियोटेंसिन टाइप टू receptor antagonist 80 टू भी कहा ज़ता है तो ये medication जो है वह काफी popular है कि अगर जो हमने previous तीन medication जो डिसकस की इससे patient ठीक नहीं हो रहा तो वालसार्टन के medications भी उसको start किया जाते हैं तो उसका जो dose रहता है 80 से लेकर 160 mg once a day के हिसाब से patient यूज़ करता है one hour before meal वल्लकि खाना काने के एक गंटा पहले तो समझे कि किसी के लिए 40 mg के dose से भी कुछ लोगों के treatment सुरू की जाती है कुछ लोगों के लिए 80 mg या फिर maximum 160 mg पर डे जितनी medication जो है वो यूज़ की जाती है पर उससे ज़्यादा dose में आप कभी भी यूज़ ना करें तो यह याद रखे वालसा टन के लिए उसके कुछ side effects जैसे कि dizziness light सिर्दर जैसा हो सकता है fatness मतलब कि आपको चक्कर आ सकती है confusion जैसा फिलो ना muscles में cramp होना weakness sinusitis back pain जैसा भी होता है कुछ लोगों को insomnia में लेकि नेंद नहीं आती रात को लिट तक sony में difficulty होना heartbeats irregular होना coughing हो सकती है बट वो इसी inhibitor से थोड़ी calm coughing होती है myocardial infraction में लेकि heart attack का एक risk रहता है वालसाटन के साथ फिर cancer का कुछ लोगों का risk रहता है या फिर kidney failure के भी इसके risk रहते है पांचवा जो हमारा medication है वो है prazosin तो prazosin जो है वो alpha adrenergic blocker के जैसे हमने beta blogger देखी उसी तरह से ये alpha blocker medication है तो उसकी जो treatment जब start की जाती तो 0.5 या फिर 1 mg के dose से शुरू की जाती है तो यहाँ पे आप देखो कि जो फाइजर 1 mg में जो टाबलेट्स बनाता है प्राजोसिन के कि यहाँ पे आप देखो लिखे कि प्राजोसिन के टाबलेट्स ब्राड नेम है उसका मिनी प्रेस तो जब भी treatment सुरू की जाती है lower dose से 0.5 या फिर 1 mg बैट आए हो लाकि रात को सोने से पहले patient जो वह इसको यूज करता है और फिर regular जो है वह BP monitoring की जाती है डागनोसिस की जाती है और दिरे दिरे dose जो है वह increase किया जाता है और maximum जो है डोस है वो 4 mg दिन में 2 बार या फिर दिन में 3 बार के हिसाब से patient यूज करता है और ये उसका फिर regular dose बन जाता है एक से लेकर 4 mg दिन में 2 बार या फिर दिन में 3 बार के हिसाब से patient यूज करता है तो इसको भी कभी high dose में यूज नहीं करने चाहिए उसके prescribed dose से जदा उसको कभी भी यूज ना करें side effects देखें प्राजोसिंस की तो उसके करण भी dizziness हो सकता है drowsiness जैसा फिलोना, सेरदर्ध होना, weakness, nausea, irregular heartbeats, surgeon हो सकती है और dizziness की जैसे आप यहाँ पे patient जो समझे के खड़ा होता है तो तुरंत उसको dizziness जैसा फिलोता है, चक्कर आने लगते है या फिर चक्कर आके गिल जाए ऐसा वो मैसूस करता है तो ये side effects कई बार तब होते कि जब dose कई बार suit नहीं होता high dose में medication ले रहे है या फिर dose suit नहीं हो रहा तो ये सब side effects develop हो सकती है तो ऐसे इसी के medicine course में अलग-अलग दवायों के बारे में उनके dose side effect, warning and contraindications एक साल तक affordable price में सरल बासा में farmer rocks के अप उपर तो decision medicines course के लिए डाउनलोड करनी पड़े कि farmer rocks के अप तो उसके लिए जानकरी के लिए हमें whatsapp करें 9016312020 पे तो android user android app डाउनलोड करें आइफ़न user app store से link description box में मिल जाएगी और second channel को जरूर से subscribe करें और हमें support करें good luck and all the best